तो कैसे हैं दोस्तों आप लोग, स्वागत है आपका आज की ज़बरदस्त और फ्रेश वीडियो में। जैसा कि दोस्तों आप लोगों ने यहाँ पर थंबनेल पर नाम देखकर बिल्कुल यहाँ पर जान लिया होगा, Sterlite Technology Ltd के बारे में दोस्तों यहाँ पर बात करने वाला हूँ। एक दोस्तों यहाँ पर बेहतरीन कंपनी हाथ लगी है शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म दोनों के हिसाब से। एंड यहाँ पर बात करने वाले हैं इसके कुछ रिलेटेड प्रोडक्ट्स के बारे में, कंपनी की प्राइसिंग के बारे में, क्या इसके शेयर्स की प्राइस चल रहे हैं, देखेंगे इसको फंडामेंटली भी एंड टेक्निकली भी, देखेंगे लॉन्ग टर्म के लिए भी एंड शॉर्ट टर्म के लिए भी। तो सारी चीज़ें दोस्तों इस वीडियो में कवर करने वाला हूँ स्टेरलाइट टेक्नोलॉजी यानी कि एस टी एल टेक्नोलॉजी के बारे में। तो बने रहिए इस वीडियो में। So hello and welcome guys, this is Kunal and you are watching Market Capital. So without wasting any time let's roll the intro. तो जैसा कि मैंने यहाँ पर दोस्तों Sterlite Technology Ltd के प्रोडक्ट्स को लेकर यहाँ पर गूगल किया तो मुझे दोस्तों यहाँ पर दिखाई पड़ा कि कंपनी जो है वो basically optical fibre, fibre optical cables, structure data, cable network service and network सब सॉफ्टवेयर्स में दोस्तों इसके बेसिकली यहाँ पर प्रोडक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। इसके वेबसाइट पर बहुत ज़्यादा यहाँ पर थो-, थोड़ी सी उलझन हो गई तो मैंने यहाँ पर सिंपली इसको गूगल करके देख लिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हो ऑप्टि-, ऑप्टिकल फाइबर से रिलेटेड दोस्तों यहाँ पर कंपनी केबल्स बनाती भी है और केबल्स को लगाती भी है। तो मैं इसकी वेबसाइट पर आपको लेके जाना चाहूँगा। ये देख सकते हो हम लोग इसकी वेबसाइट पर आ गए हैं। तो यहाँ पर बहुत सारे अलग-अलग तरह के, अ, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड नाम थे जो मेरे को बिल्कुल समझ नहीं आ रहे थे। तो यहाँ पर मैंने सॉल्यूशंस पर क्लिक किया और मैंने देखा कि optical connectivity solutions, fibre deployment solution और F T T access network solution. जैसा कि हम लोगों ने गूगल पर भी देखा, ये तीन चीज़ों में दोस्तों यहाँ पर काम कर रही है। बेसिकली ऑप्टिकल फाइबर्स को ये मैन्युफैक्चर भी कर रही है, उसकी कनेक्टिविटी सॉल्यूशंस भी कर रही है। एंड यहाँ पर, एंड यहाँ पर आप देख सकते हो इसके ऑप्टिकल इंटरकनेक्ट प्रोडक्ट्स में glass preform, optical fibre, optical speciality cable and optical interconnect kites. तो इतना तो दोस्तों यहाँ पर वेबसाइट पर आने पर और इसके सॉल्यूशंस और पोर्टफोलियो को चेक करने के बाद और गूगल करने के बाद इतनी तो मुझे खासा यहाँ पर जानकारी मिल चुकी है कि कंपनी जो है वो ऑप्टिकल फाइबर केबल वो बनाती भी है और इसको दोस्तों यहाँ पर डिप्लॉय भी करती है, इसकी कनेक्टिविटी का भी पूरा ध्यान रखती है। तो यहाँ पर दो तरह से कंपनी यहाँ पर पैसे कमा रही है, एक तो मैन्युफैक्चरिंग में और दूसरा यहाँ पर उससे रिलेटेड जो सर्विस है उसको देने में। आप यहाँ पर पढ़ सकते हो world seven largest navy trust S T L for integrating its massive enterprises network. तो मतलब एक, एक इस तरह की नेटवर्क है जो दुनिया में सातवां सबसे लार्जेस्ट नेवी ट्रस्टेड, आप कह सकते हो एक तरह से ये नेटवर्क है। तो यहाँ पर बहुत अच्छी दोस्तों कंपनी है। ओवरऑल देखें तो मैं बहुत ज़्यादा कंपनी के बारे में यहाँ पर जानकारी नहीं दे पाऊंगा आपको। आप अगर ज़्यादा जानकारी चाहते हो तो आप S T L dot tech के नाम से इसकी वेबसाइट है, आप यहाँ पर विजिट कर सकते हो और आप यहाँ पर बेहतर आगे दोस्तों यहाँ पर समझ सकते हो। तो चलिए दोस्तों यहाँ पर कंपनी के फंडामेंटल डिटेल्स को देखते हैं और उसके बाद टेक्निकल्स को भी देखेंगे और शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर लेवल निकालने की भी कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप देख सकते हो, यहाँ पर भी अबाउट में थोड़ी बहुत यहाँ पर जानकारी दी गई है। S T L has grown over the year to become the largest optical fiber and optical fiber cable manufacturer in the country. तो यहाँ पर भी दोस्तों पढ़ने से क्लियर हो रही है कि कंपनी जो बेसिकली वहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर केबल को मैन्युफैक्चर भी कर रही है, यानी कि उसके प्रोडक्शन भी कर रही है और उससे रिलेटेड यहाँ पर सर्विस भी प्रोवाइड कर रही है। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप पढ़ सकते हो the company also has sizable presence in the overseas market with an established presence in the global optical fiber market. तो यानी कि देशी मार्केट के साथ साथ दोस्तों यहाँ पर ग्लोबल मार्केट में भी कंपनी की अच्छी खासी दोस्तों यहाँ पर पकड़ है। तो यहाँ पर एक अच्छी बात है कि कंपनी काफ़ी अपने क्षेत्र में अच्छा ग्रो कर रही है। अब दोस्तों यहाँ पर जल्दी से मैं यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें जो कि फंडामेंटली डिटेल्स यहाँ पर मैं प्रोवाइड की गई है, उसमें पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें मेंशन करते हुए उसको मार्क करते हुए मैं आपको अभी एक मिनट में यहाँ पर मिलता हूँ। तो ये देख सकते हैं दोस्तों मैंने यहाँ पर सारी पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें और जो न्यूट्रल चीज़ें हैं उन सभी को यहाँ पर मार्क कर दिया है। तो सबसे पहले पॉजिटिव चीज़ों को देख लेते हैं। यहाँ पर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड जो 13.6% वो काफ़ी यहाँ पर दोस्तों अच्छा है। रिटर्न ऑन इक्विटी देख सकते हैं 13.5% ये भी अच्छा है। अर्निंग पर शेयर भी काफ़ी ज़बरदस्त है, यहाँ पर दस रुपये की प्रति शेयर्स जो है वो अर्निंग है। तो अर्निंग पर शेयर का आपको सीधा सा मतलब आप समझ गए होंगे, अर्निंग पर शेयर यानी कि पर शेयर कंपनी कितनी अर्निंग कर पा रही है, तो यहाँ पर दस रुपये की अर्निंग है। यहाँ पर आप देख सकते हो करंट रेशियो जो है zero point sorry one point zero three है और क्विक रेशियो जो है जीरो पॉइंट नाइन फोर है। तो लिक्विडिटी के नजरिए से देखें तो 1.03 एक अच्छा रेशियो है, एक अच्छा रेशियो इसको मान सकते हैं। और क्विक रेशियो भी दोस्तों यहाँ पर लिक्विडिटी प्रोवाइड करती है, ये बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी प्रोवाइड करती है, मतलब एकदम से कम टाइम में बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी देने की क्षमता रखती है। तो ये भी जो रेशियो इसका 0.94 ये भी मेरे ख्याल से यहाँ पर ठीक है कंपनी के लिए। Return on capital sorry return on equity जो है वो तीन सालों का आप देख सकते हैं यहाँ पर 25.8 है, जो अभी फिलहाल उससे नीचे चल रहा है 13.5। तो यहाँ पर एक थोड़ी सी यहाँ पर नेगेटिव बात इसको नहीं कह सकते हम लोग, ओवरऑल पॉजिटिव ही है। तीन सालों में काफ़ी अच्छा इसने ग्रो किया, लेकिन यहाँ पर कोरोना की लहर के चक्कर में सारी चीज़ें यहाँ पर फंस गई थी। तो मैं अभी आपको यहाँ पर आगे इसके स्टेटमेंट्स को दिखाऊंगा तो फिर आपको यहाँ पर समझ में आ जाएगा। डिविडेंड पे आउट देख सकते हो तो थर्टी परसेंट का डिविडेंड पे आउट है, अच्छा डिविडेंड पे आउट है। प्रॉफिट ग्रोथ आप देख सकते हो यहाँ पर पिछले साल के मुकाबले इस साल की जो प्रॉफिट ग्रोथ है वो फिफ्टी परसेंट की तेजी के साथ यहाँ पर बढ़ी है। और नेट प्रॉफिट देख सकते हो चार सौ दस करोड़ उसने अभी तक यहाँ पर मार्च दो हज़ार बीस से सितंबर 2021 तक इसने यहाँ पर कमा लिए हैं 410। प्रमोटर्स होल्डिंग देख सकते हो दोस्तों यहाँ पर 54.2% है। हालांकि मैं इतने प्रमोटर्स होल्डिंग को न्यूट्रल मानता हूँ, लेकिन यहाँ पर आपको मैं दिखाऊंगा कि प्रमोटर्स होल्डिंग पिछले कुछ सालों में दोस्तों यहाँ पर बढ़ती हुई आपको दिखाई देंगी। अब दोस्तों यहाँ पर नेगेटिव चीज़ों की बात कर लें, ओवरऑल हमने सारी पॉजिटिव चीज़ें बात कर ली। हाँ, यहाँ पर आप सेल्स ग्रोथ देख सकते हैं, तीन सालों में जो है 13.1% की तेजी आई है सेल्स में दोस्तों, तो ये एक अच्छी बात है यहाँ पर। अब दोस्तों नेगेटिव चीज़ों की बात करें तो नेगेटिव चीज़ों में सबसे पहला जो नेगेटिव चीज़ है दोस्तों मैं आपको यहाँ पर दिखाना चाहूँगा वो है हमारा डेट। तो यहाँ पर डेट सत्ताईस सौ बासठ करोड़ का डेट है और आप डेट इक्विटी रेशियो देख सकते हो 1.41 है, 1 से ऊपर है, इसका मतलब डेट जो है वो थोड़ा खतरे वाली साइड में ज्यादा है। सेकंड जो दोस्तों आपको दिखाना है वो है दोस्तों हमारा यहाँ पर स्टॉक का price to earning. Price to earning देख सकते हैं यहाँ पर 32.3 चल रही है, यानी कि अभी ये फंडामेंटली दोस्तों यहाँ पर ओवर वैल्यूड स्टॉक हो चुका है और अभी इसको बहुत ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर प्राइस कवर करना है। जैसे कि हम लोग चार्ट पे चल के देखेंगे तो आपको यहाँ पर मैं सारी चीज़ें दिखाऊंगा, लेकिन फंडामेंटली दोस्तों यहाँ पर ये ओवर बाउट जोन में कह सकते हो आप एक तरह से, या कह सकते हो शेयर जो है वो महंगा हो गया है। बुक वैल्यू आप देख सकते हो पचास रुपए की और करंट वैल्यू जो है वो तीन सौ रुपए के आसपास चल रही है। तो इसका मतलब सिक्स टाइम्स जो है ये ज़्यादा अपने बुक वैल्यू से जो है वो ऊपर ट्रेड कर रहा है। तो ये एक थोड़ा सा खतरे की निशानी के पास आ जाता है दोस्तों। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करें तो तीन सालों के प्रॉफिट में इसकी गिरावट देखने को मिली है। जैसे कि मैंने बोला कि आप बीच में कोरोना काल आ गया तो वगैरह, तो यहाँ पर अभी कंपनी उससे उभर नहीं पाई है। तो यहाँ पर इसके सेल्स, सेल्स में तो अपर साइड है, लेकिन यहाँ पर प्रॉफिट जो है वो थोड़ा यहाँ पर लोअर साइड गिरता हुआ दिखा है। वो भी ज़्यादा नहीं है, एक आध परसेंट के आसपास है। लगभग कंपनी ने यहाँ पर अपने आप को मैनेज कर लिया है उस लेवल पर। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात करूँ तो फेस वैल्यू जो आपको वहाँ पर दो रुपए की देखने को मिली है। तो फेस वैल्यू कम से कम दस रुपए की मिलती तो यहाँ पर और ज़बरदस्त होता है, लेकिन कोई दिक्कत नहीं है, दो रुपए की फेस वैल्यू भी ठीक है, लेकिन ओवरऑल मैंने इसको रेड जोन में रखा है। अब बात कर ले दोस्तों यहाँ पर येलो जोन की, तो यहाँ पर प्रियोटिस्की स्कोर न्यूट्रल है, एकदम बीच का प्रियोटिस्की स्कोर है। और उसके बाद जो सेकंड न्यूट्रल चीज़ है वो है दोस्तों हमारा रिटर्न ऑन एसेट, जो कि ये आने वाले टाइम में अगर कंपनी का ग्रोथ इसी तरह होता रहा तो ये भी ग्रीन सिग्नल में चेंज हो जाएगा। तो यहाँ पर 3.83% का रिटर्न ऑन एसेट्स है। बाकी तीनों रिटर्न रेशियो दोस्तों काफी जबरदस्त है, लेकिन रिटर्न ऑन एसेट्स यहाँ पर थोड़ा सा पिछड़ा हुआ है, जो कि इन फ्यूचर मेरे ख्याल से यहाँ पर ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर हमने काफ़ी सारे फंडामेंटल डिटेल्स की यहाँ पर बात कर ली, पॉजिटिव और नेगेटिव चीज़ें भी हम लोगों ने देख ली, आपको सारी चीज़ें यहाँ पर मैंने यहाँ पर क्लियर कर दी है। अब एक आध दो स्टेटमेंट हम लोगों को यहाँ पर जल्दी से देख लेने चाहिए। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग यहाँ पर क्वार्टर के रिजल्ट्स देख लेते हैं। क्वार्टर में एक चीज़ आपको जो ध्यान रखने वाली चीज़ है वो ये है दोस्तों कि नेट प्रॉफिट जो है आप देख सकते हो दिसंबर 2018 का, वहाँ से जो नेट प्रॉफिट यहाँ पर गिरना स्टार्ट हुआ था और जो फिर यहाँ पर से वापस चढ़ना स्टार्ट हुआ है, तो फिर अब ये काफ़ी अच्छी तरीके से दोस्तों कंपनी जो है वो अपने आप को यहाँ पर वापस से अपने जगह पर स्टैब्लिश कर रही है। तो ये एक अच्छी बात है कि क्वार्टर्स के रिजल्ट अब यहाँ पर बेहतर आने लगे हैं। सबसे पहले 49 करोड़ सितंबर 20 में, फिर दिसंबर 20 में 79 करोड़, मार्च 21 में 109 करोड़, फिर जून 21 में 131 करोड़ और अभी सितंबर में थोड़ा सा यहाँ पर गिरावट देखने को मिली है। तो ये हालांकि चलता रहता है 91 करोड़। तो एक तरह से कहूँ तो यहाँ पर कंपनी अपने आप को कवर करने की पूरी कोशिश कर रही है। प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट में भी आप लोग देख सकते हैं हाईएस्ट जो इसका जो प्रॉफिट गया हुआ था वो 2019 में 535 करोड़ के आसपास था। उसके बाद दोस्तों मार्च 2020 में चार सौ चौंतीस करोड़ हो गया। फिर 20 से 21 के साल में आपको पता है क्या हुआ है, तो यहाँ पर दो सौ इकसठ करोड़ का ही इसने मात्र प्रॉफिट कमाया। लेकिन फिर अभी ओवरऑल इसको सारे प्रॉफिट्स को जोड़कर हम लोग निकालें टीटीएम, तो ये 410 करोड़ हो रहा है, यानी कि सितंबर 2021 तक, मार्च 2020 से सितंबर 2021 तक इसने 410 करोड़ रुपए यहाँ पर कमा लिए। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यहाँ पर कि नेक्स्ट क्वार्टर का जो रिजल्ट है वो इसी तरह बेहतरीन यहाँ पर आने वाला है। अब दोस्तों बैलेंस शीट में देखने लायक कुछ बता, बचा नहीं है। मैंने आपको यहाँ पर डेट से पहले यहाँ पर दिखा दिया आपको डेट की डेट थोड़ा सा यहाँ पर ज़्यादा है, जो कि एक यहाँ पर खतरे की चीज़ है। इन्वेस्टर्स को मेरे आपको आपको दिखाना था, जिसमें मैं आपको बोल रहा था प्रमोटर्स की जो होल्डिंग है वो यहाँ पर देखने को मिली है कि वो बढ़ रही है। आप देख सकते हो मार्च 2020 में तिरपन परसेंट थी, उसके बाद ये 54.16 परसेंट हो गई, फिर उसके बाद 54.76 परसेंट होगी, फिर अभी ये फिलहाल 54.24 परसेंट है। तो यहाँ पर ओवरऑल प्रमोटर्स में फ्लैक्चुएशन देखने को मिल रहा है प्रमोटर्स की होल्डिंग में। ओवरऑल पिछले सालों से यहाँ पर 19 से यहाँ पर आपको बढ़ता हुआ ही दिखा है। तो ये दोस्तों कुछ अच्छी और बुरी चीज़ें थी फंडामेंटली। डिसीजन दोस्तों आपका होगा टोटली, आप मेरे कहने पर बिल्कुल बाय या सेल इसमें बिल्कुल ना करें। आप अपनी रिसर्च और एनालिसिस पूरी कर लें, उसके बाद अपने financial एडवाइजर से सलाह ले लें, उसके बाद ही दोस्तों यहाँ पर जो डिसीजन आपका बनता है आप उसमें बने रहें और अपने डिसीजन की जिम्मेदारी आप दोस्तों खुद लें। तो यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर हम लोग चलेंगे चार्ट के ऊपर एंड यहाँ पर कोशिश करेंगे कुछ चीज़ें और शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पर लेवल निकालने की। लास्ट में मैं अपना व्यू भी यहाँ पर आपको बताने की कोशिश करूंगा। तो ये आ गया दोस्तों Sterlite Technology Ltd के यहाँ पर हम लोग डेली टाइम फ्रेम पर चार्ट है हमारा। यहाँ पर देखिए तो 300 के ऊपर जो मैंने यहाँ पर लेवल 300 लेवल पर जो ये लाइन लगाई है, ये दोस्तों काफ़ी बेहतरीन लाइन है और यहाँ पर काफ़ी टाइम्स ये सपोर्ट रेजिस्टेंस सपोर्ट रेजिस्टेंस का गेम इसमें चला है। और अभी का फिलहाल अभी हम लोग देखने की यहाँ पर कोशिश करें तो लास्ट ट्रेडिंग डे में इसने लगभग यहाँ पर आठ परसेंट की यहाँ पर तेज़ी के साथ इसने क्लोज किया है और एट हंड्रेड थ्री हंड्रेड को जो है वो ऑलमोस्ट इसने ब्लीच कर दिया था, लेकिन वो पूरी तरीके से नहीं कर पाया, क्लोज उसके ऊपर नहीं हो पाया। हालांकि आपको प्राइसिंग यहाँ पर थ्री हंड्रेड एंड सेवेंटी पैसे लगेंगे, लेकिन ये ओवरऑल इसको ब्रेक हम लोग करना नहीं कहेंगे। तो अब यहाँ पर दोस्तों सीधी सी हम लोग जो जो हम लोग इंडिकेटर्स को यहाँ पर यूज़ करते हैं वो मैं यहाँ पर लगा लूँगा 200, 50 और 100। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखने की कोशिश करेंगे कि काफ़ी टाइम से यहाँ पर स्टॉक जो है वो आपको डेली बेसिस पर साइडवेज देखने को मिलेगा, बहुत ज़्यादा यहाँ पर आपको मूवमेंट देखने को नहीं मिलेगी। लेकिन लास्ट ट्रेडिंग सेशन में दोस्तों आप देख सकते हो आज जो डेट है वो है 24 अक्टूबर, तो लास्ट आप समझ सकते हो यहाँ पर शुक्रवार को हुई थी ट्रेड, तो उसमें इसने काफ़ी अपने आप को यहाँ पर संभाला और तेज़ी से यहाँ पर इस लेवल को निकालने की कोशिश की है। लेकिन दोस्तों हम लोग इसके झांसे में बिल्कुल नहीं आ सकते, हो सकता है ये फॉल्स ब्रेकआउट हो, लेकिन हम लोग यहाँ पर फॉल्स ब्रेकआउट को देखते हुए भी अगर ये फॉल्स ब्रेकआउट होता है और वापस से ये नीचे आ जाता है तो यहाँ पर हमें पोजीशन बनाना खतरनाक हो सकता है। तो हम लोग जो यहाँ पर ऑल टाइम हाई जो फिलहाल यहाँ पर ट्वेंटी फिफ्टी टू वीक का जो ऑल टाइम हाई कह सकते हो, फिफ्टी टू वीक का हाई थ्री हंड्रेड एंड ट्वेंटी है, तो हम लोग यहाँ पर बेसिकली थोड़ा सा यहाँ पर वेट कर लेंगे एंड थ्री जब ये थ्री हंड्रेड जो इसने अभी अपना लेटेस्ट हाई लगाया है थ्री हंड्रेड एंड थ्री के ऊपर, तो हम लोग यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 305 के ऊपर होल्ड करने का दोस्तों यहाँ पर इंतजार करेंगे। अगर ये 305 के ऊपर होल्ड कर जाता है, पाँच पाँच मिनट के दो चार पाँच छः कैंडल यहाँ पर क्लोज कर देता है या डेली बेसिस पर ये क्लोज कर देता है five hundred and three hundred and five के ऊपर, तो फिर दोस्तों यहाँ पर शॉर्ट टर्म के लिए पोजीशन बनाना मेरे ख्याल से यहाँ पर सही होगा। स्टॉप लॉस आप 10-15 पॉइंट का नीचे लगा सकते हो, आराम से 10-15 पॉइंट को ये रिस्पेक्ट करेगा। मेरे ख्याल से यहाँ पर 90 के आसपास का एसएल काफ़ी होगा इसके लिए, 90 या 88 टू 90 के आसपास, 288 से 290 के आसपास का एसएल तब लगाएं दोस्तों जब ये 305 के ऊपर होल्ड करने लगे, आधा घंटा पौने घंटा यहाँ पर होल्ड कर जाए, तब फिर आपको यहाँ पर 305 के ऊपर पोजीशन बना लेना चाहिए। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हो कि 320 का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये पहले भी दोस्तों यहाँ पर थ्री पॉइंट ट्वेंटी, सॉरी, 320 के आसपास काफ़ी बार यहाँ पर रिजेक्ट हो चुकी है। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हो 320 का लेवल जो है वो बहुत ज़्यादा दोस्तों यहाँ पर इंपॉर्टेंट लेवल है। एक बार दोस्तों ये 320 को अगर ब्लीच कर देता है तो इसने अपने समझ लीजिए ऑलमोस्ट 52 वीक के हाई को इसने ब्रेक कर दिया तो फिर आप देख सकते हो यहाँ पर कुछ स्टॉक्स में काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर आग लग जाती है 52 वीक को हाई 52 वीक हाई को यहाँ पर ब्रेक करते ही। और मैं आपको एक चीज़ बता दूं दोस्तों यहाँ पर कि आप देख सकते हो यहाँ पर आरएसआई जो है अभी वहाँ पर बहुत ज़्यादा जो है वो हाई प्राइस पर नहीं गई हुई है, यानी कि 62 के आसपास ही ट्रेड कर रही है। और लास्ट जो इसके आरएसआई का हाई था दोस्तों वो आप देख सकते हो यहाँ पर 73 या आप कह सकते हो 76 के आसपास का हाई था ऑलमोस्ट। तो मैं उम्मीद करूंगा यहाँ पर कि 76 और 73 के आसपास ही ये वापस से रिजेक्शन ले। तो अभी हमारे पास टाइम है, अगर 305 को यहाँ पर ऊपर की तरफ ब्लीच करता है तो यहाँ पर काफ़ी तेज़ी आपको यहाँ पर स्टॉक में देखने को मिल सकती है। ये दोस्तों बता दूं ओवरऑल ये सिर्फ एक अनुमान है, ऐसा होगा बिल्कुल ऐसे ज़रूरी नहीं है कि ऐसा ही होना चाहिए। तो यहाँ पर मेरा व्यू दोस्तों क्लियर है, यहाँ पर 305 के ऊपर दोस्तों आपको यहाँ पर बाई पोजीशन बना लेनी चाहिए शॉर्ट टर्म के लिए, एंड 300 290 का यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाना चाहिए। उसके बाद 320 का टारगेट, और 320 के ऊपर अगर ये होल्ड कर जाए तो फिर ये 335 का टारगेट तो आपको ज़रूर से ज़रूर दे देगा। और दोस्तों रही बात लॉन्ग टर्म पोजीशंस के लिए, तो लॉन्ग टर्म पोजीशंस के लिए मैं दो तीन चीज़ें यहाँ पर आपको क्लियर कर लूँ कि कंपनी के पास डेट का प्रोपोर्शन थोड़ा ज़्यादा है, लेकिन कंपनी जो है वो अपने सेक्टर में काफ़ी जमी हुई सेक्टर में ये काम कर रही है, अपने सेक्टर में काफ़ी बेहतरीन काम कर रही है। तो इसका प्रॉफिट दोस्तों कंपनी को आगे के सालों में जैसे जैसे ये कोरोना का लहर कम होता जाएगा, सारी कंट्रीज़ में यहाँ पर ऑप्टिकल फाइबर्स के काम वापस से शुरू हो जाएंगे, ऑलमोस्ट कंट्रीज में हो भी गए हैं, तो यहाँ पर फिर से दोस्तों कंपनी अपने उसी लेवल पर पहुंच जाएगी जहाँ पर ये थी। तो यहाँ पर डेट को फिर यहाँ पर थोड़ा सा हम लोग साइड कर सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर आपको फिर से बता दूं कि ये सिर्फ मेरा व्यू है। ओवरऑल दोस्तों मेरा कंपनी के ऊपर पॉजिटिव व्यू, कंपनी काफ़ी अच्छी है, काफ़ी अच्छे से अपने काम को मैनेज कर रही है और काफ़ी अच्छे से दोस्तों यहाँ पर अपने लेवल को वापस से अचीव करने की कोशिश कर रही है। जैसे कि आप इसके शेयर्स को भी देख सकते हो, लास्ट इसने ट्रेड किया था ऑलमोस्ट सिक्सटी सेवन रुपीज़ के आसपास। तो फिर वहां से दोस्तों जैसे शेयर्स यहाँ पर कवर कर रहे हैं अपने वापस पुराने लेवल को, उसी तरह से कंपनी भी जो है अपने लेवल को यहाँ पर कवर कर रही है। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों यहाँ पर शॉर्ट टर्म और लॉन्ग टर्म का लेवल आपको समझ में आ गया होगा। लॉन्ग टर्म का व्यू दिया, शॉर्ट टर्म का लेवल दिया। ये दोस्तों दोनों ही मेरे लेवल से मेरे ही व्यू हैं, आपके व्यू कुछ और हो सकते हैं, मैं उनकी पूरी तरह से यहाँ पर रिस्पेक्ट करता हूँ। तो अगर वीडियो दोस्तों आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा देना। मिलूंगा दोस्तों यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो में। Till then be happy, be safe and good bye.